नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology की और एक वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं complement system के बारे में। ये सीरीज ऑफ वीडियो में हम immunology के हर एक टॉपिक में डिस्कस कर रहे हैं और इस वीडियो का मतलब है complement system. मैंने आपको पहले भी बताया कि complement system एक ह्यूमरल डिफेंस का पार्ट है और वो innate immunity की ह्यूमरल डिफेंस में आता है। नॉर्मली जब हम ह्यूमरल मीडिएटेड इम्यूनिटी और humoral immunity की बात करते हैं तो एडेप्टिव immune response की बात करते हैं, एडेप्टिव इम्यूनिटी की बात करते हैं, क्योंकि वहां पर एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी। मगर इनेट पार्ट ऑफ इम्यूनिटी, जो इनेट मतलब शरीर के अंदर इनबिल्ट जो इम्यूनिटी है, जो के कोई भी पैथोजन आने के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, वो innate immunity के उसके अंदर में भी एक ह्यूमरल पार्ट होता है और उस पार्ट को प्ले करता है complement proteins. तो complement system, ये जो सिस्टम है ये body में हर वक्त एक्टिव है, पाए जाते हैं और ये सिस्टम कुछ प्रोटीन से बना हुआ होता है। तकरीबन 20 से नियर अबाउट 20-20 proteins वो एक साथ मिलकर एक complement system को बिल्ड करता है, जिसको हम सी proteins और complement proteins बोलते हैं। तो जो सी proteins है ये अलग अलग प्रकार का ये सी proteins मिलकर जो complement system तैयार होता है body के अंदर, और वो complement system क्या कर सकता है, एंटीबॉडी मेडिएटेड इम्यूनिटी को इन्फ्लुएंस, मतलब जो एंटीबॉडीज body में होगा बाद में जो एडेप्टिव response क्रिएट होगा उस एंटीबॉडी को यूज करके bacteria को मार सकता है, ऑप्सोनाइजेशन कॉज कर सकता है, मतलब bacteria को फैगोसिटिक सेल अच्छे तरीके से इनगाल्व कर ले, खा ले, इसको ट्रिगर कर सकता है और खुद bacteria की सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन उसमें छेद कर सकता है, जिसके जरिए bacteria मर जाएगा। तो यही complement system की एक्चुअल रिक्वायरमेंट होता है। और ये complement system हर वक्त body में एक्टिव है, अभी इसी वक्त मेरे body में एक्टिव है, आपके body में एक्टिव है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और बात करते हैं complement system के बारे में। तो ये कॉम्प्लीमेंट है क्या? Consist of approximately 20 proteins that are present in normal human serum. तो हमारी body के ब्लड का जो सीरम है उसके अंदर ये 20 टाइप्स का प्रोटीन मिलता है, ये एक इंपॉर्टेंट फीचर। और सेकंड इंपॉर्टेंट फीचर, ये हीट लैबाइल है, मतलब इसको अगर हम हीट करें 56 डिग्री सेल्सियस फॉर तीन, 30 मिनट तक, तो ये proteins जो है इनएक्टिव हो जाता है। Able to augment the effect of other components of the immune system. Important components और रोल ऑफ द कॉम्प्लीमेंट, क्या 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 फंक्शन है, लाइसिस ऑफ द सेल, मैंने जैसे आपको बताया कि bacteria को क्या कर सकता है, ये मार सकता है लाइसिस करके, bacteria की शरीर के अंदर छेद कर देगा, वहां से कंपोनेंट्स जो है आयंस वगैरह बाहर आ जाएगा, तो ऑस्मोटिक इंबैलेंस होगा, तो bacteria मर जाएगा। सिर्फ bacteria ही नहीं, कोई ट्यूमर सेल हो उसी उसको भी कॉम्प्लीमेंट मार सकता है। सेकंड होता है generation of inflammation. So complement जो proteins होते हैं, मान लो सी थ्री हो गया, सी फाइव हो गया, इसको अलग-अलग हिस्से में बांटा जाता है, जैसे कि सी थ्री ए हो गया, सी थ्री बी हो गया, सी फाइव ए हो गया, सी फाइव बी हो गया, सी टू ए हो गया, सी टू बी हो गया, ऐसे अलग-अलग। तो इसमें से कुछ कंपोनेंट्स होता है जो एनाफाइलैक्टिक कंपोनेंट है, मतलब वो एक ऐसा केमिकल फैक्टर है जो body के अंदर एनाफाइलैक्टिक रिएक्शंस को ट्रिगर करता है। एनाफाइलैक्टिक रिएक्शंस क्या होता है इसके बारे में डिटेल में जानना है तो जो हाइपर सेंसिटिविटी का वीडियो है वो वीडियो डिटेल में देखें, उसमें डिस्कस किया हुआ है। तो बेसिकली ये एनाफाइलैक्टिक जो कंपोनेंट्स है ये body के अंदर दो तरीके का response को क्रिएट करता है। एक तो है वैसोडायलेटेशन।
मतलब जो ब्लड वेसल्स है उसको डायलेट कर देता है, उसका जो डायमीटर है उसको इंक्रीज कर देता है। और सेकेंड थिंग, एयरवे कंस्ट्रिक्शन भी होता है, मतलब सांस लेने में कुछ प्रॉब्लम, सांस फूलने लगता है। ये एक बात होता है एलर्जेटिक रिएक्शन की, जो कि एनाफाइलेटिक कंपोनेंट्स क्रिएट करता है। तो ये होता है second thing. Third is opsonization. Opsonization का मतलब है एनहेंसमेंट ऑफ फैगोसाइटोसिस, मतलब जो फैगोसिटिक सेल है शरीर के अंदर, जैसे कि मैक्रोफाज हो गया, डेंड्रिटिक सेल हो गया, या फिर आप पकड़ लो न्यूट्रोफिल्स हो गए, फैगोसिटिक सेल्स पर्टिकुलरली मैक्रोफाज, और ये एनगल्फ कर सकता है कोई एंटीजन को, राइट। तो जब एनगल्फ करेगा तो ये एनगल्फमेंट का जो प्रोसेस है ये इंक्रीज हो जाता है, एनहेंस हो जाता है, तो इसको हम ऑप्सोनाइजेशन बोलते हैं। ये सारी चीजें यहाँ पर होता है। अब देखो कि नॉर्मली मैंने बताया कि कॉम्प्लीमेंट जो प्रोटीन है ये इसको एक्टिवेट करने के लिए आप इसको डिस्ट्रॉय, मतलब क्लीव करना है, डिस्ट्रॉय नहीं तोड़ना है, क्लीव करना है। जैसे कि सी फोर एक complement protein है। अब इस सी फोर प्रोटीन को पहले तो हमें इसको हम प्रोएंजाइम्स बोलते हैं, मतलब प्रोएंजाइम्स पहले से तो एक्टिवेट नहीं होता है, मगर सी फोर को जब हम ब्रेक करेंगे सी फोर ए और सी फोर बी में, तब जाके ये एक्टिवेट हो जाएगा। सी फोर अकेला कुछ नहीं करता, मगर जब सी फोर ए होगा, ये स्मॉलर फ्रेगमेंट है जो डिफ्यूज कर जाएगा और एक एनाफाइलोटॉक्सिन की तरह, एनाफाइलोटॉक्सिन की तरह काम करेगा, जो एनाफाइलैक्टिक रिएक्शंस को ट्रिगर करेगा। वहीं पे सी फोर बी जो है ये लार्जर फ्रेगमेंट है जो खुद को सेल मेम्ब्रेन में अटैच कर देगा और फिर ये complement activation pathway में खुद को इन्वॉल्व कर लेगा। तो ऐसे ही हर एक complement protein, मान लो ये सी टू है, सी थ्री है, सी फोर है, सी फाइव है, ये हर वक्त एक प्रोएंजाइम ब्रेक होने के बाद C two A, C two B, C three A, C three B, C five A, C three, C five B, ऐसे हिस्से में बांट जाएगा। और उसके बाद एक हिस्सा जो बड़ा हिस्सा है, जनरली वो बी वाला हिस्सा ही होता है, वो मेम्ब्रेन के साथ अटैच हो जाएगा, फ्रेगमेंट मेम्ब्रेन के साथ, माइक्रोब मतलब माइक्रोब की सरफेस का जो मेम्ब्रेन है वहां पर खुद को अटैच कर लेगा बड़ा सब यूनिट, और छोटा सब यूनिट ए वाला सब यूनिट होता है वो डिफ्यूज कर जाएगा, एनाफाइलैक्टिक रिएक्शंस कॉज करेगा। इसमें एक एक्सेप्शन है, वो है सी टू। सी टू का जो सी टू ए है वो लार्ज होता है, जनरली बाकी का जो कॉम्प्लीमेंट है उसका ए फ्रेगमेंट स्मॉल होता है और बी वाला लार्ज होता है, मगर सी टू का सी ए वाला लार्ज है, बी वाला स्मॉल है, ठीक है। तो यही सिर्फ फर्क है, इसलिए ये C two A instead of C two B attach होता है मेम्ब्रेन के साथ। उसके बारे में भी डिटेल में हम देखते हैं अगले पॉइंट पे। टाइप्स ऑफ complement activation, तीनों प्रकार का कॉम्प्लीमेंट हम यहां पर देखेंगे। एक तो है classical pathway, सेकंड है लेक्टिन pathway, थर्ड है अल्टरनेटिव pathway. ओके, सो ये तीनों अलग-अलग pathway होता है, मगर याद रखना एक चीज, ये तीनों pathway ही इंपॉर्टेंट है और तीनों pathway अलग-अलग टाइम पे एक्टिवेट होता है, अलग-अलग जगह पे एक्टिवेट होता है। कलर हम चेंज कर लेते हैं यहां पर। सबसे इंपॉर्टेंट होगा जब आ, शरीर के अंदर innate immunity की ह्यूमरल डिफेंस के बारे में हम बात कर रहे हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है ये अल्टरनेटिव pathway, क्योंकि ये सबसे पहले, ये फर्स्ट टू ट्रिगर, ये सबसे पहले ट्रिगर होता है। तो अल्टरनेटिव pathway जो है सबसे पहले ट्रिगर होता है, उसके बाद ट्रिगर होता है लेक्टिन pathway, और आखिर में ट्रिगर होता है लास्टली ट्रिगर होता है classical pathway. ये चीज हमेशा याद रखना। इसीलिए classical pathway बहुत कॉमन है, ओल्ड pathway, मगर सबसे पहले अल्टरनेटिव pathway, उसके बाद लेक्टिन pathway और आखिर में classical pathway ट्रिगर होता है। अब यहां पर हम बात कर लेते हैं कुछ प्रॉपर्टीज, मतलब complement system का जो classical pathway है उसका क्या-क्या प्रॉपर्टीज है। What are the properties of classical pathway of complement system? देखो, पार्ट ऑफ एक्वायर्ड और एडेप्टिव इम्यूनिटी बोलते हैं हम इसको, activated by antigen antibody complex. तो एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स चाहिए होता है, अदरवाइज ये काम नहीं करेगा। अब यहां पर एक क्वेश्चन कोई मुझसे पूछ सकता है कि आपने बताया कि ये ह्यूमरल पार्ट innate immunity का है, मगर ये एडेप्टिव का ही कहा जाता है। जहां पे देखोगे मैक्सिमम जगह पे एडेप्टिव ही लिखा हुआ है, मगर याद रखना कि ऑप्सोनाइजेशन का जो फैक्ट है, नॉर्मली बॉडी के अंदर कॉम्प्लीमेंट काम करता है उसी वक्त, उसी टाइम पे। तो मेरे हिसाब से ये innate immunity का भी एक हिस्सा कहा जा सकता है, क्योंकि ऑलवेज कॉम्प्लीमेंट शरीर के अंदर है और कुछ ना कुछ एंटीबॉडी शरीर के अंदर मौजूद है जो जाके bacteria को न्यूट्रलाइज करता है, ऑप्सोनाइजेशन करता है। तो ऑप्सोनाइजेशन पार्ट को अगर पकड़ के चले तो इनेट का हिस्सा बोला जा सकता है, मगर ज्यादातर केस में जब एंटीजन एंटीबॉडी को फिक्स करना है, इंटरेक्ट करना है, तो उसको वो definitely obviously antigen antibody interaction का मतलब होता है वो humoral mode of adaptive immune response, तो वही है। तो कौन कौन सी इम्यूनोग्लोबुलिन इन्वॉल्व होता है? आईजीएम और आईजीजी, ये दो चीज यहां पर इन्वॉल्व होता है classical pathway में, याद रखना आईजीएम और आईजीजी। आईजीएम तो कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेटरी आईजीएम, अ, इम्यूनोग्लोबुलिन होता है क्योंकि ये पेंटामेरिक है, पेंटामेरिक है एंटीबॉडी। पेंटामेरिक मतलब एट ए टाइम 10 एंटीजन के साथ bivalency five into two, ten antigens can bind, so complement को बहुत जल्दी से अच्छे से फिक्स कर सकता है आईजीएम, इसीलिए आईजीएम है। और आईजीजी भी हो सकता है classical pathway में, आईजीजी भी कॉम्प्लीमेंट को फिक्स कर सकता है। आईजीजी का अलग-अलग टाइप्स है, IgG one two three four five, so IgG four को छोड़ के बाकी आईजीजी भी कॉम्प्लीमेंट को फिक्स कर सकता है। इस complement system में कॉम्प्लीमेंट 1 प्रोटीन इन्वॉल्व होता है और सी वन क्यू आर एस एक स्ट्रक्चर होता है कॉम्प्लीमेंट 1 का ही तीन हिस्सा क्यू आर एस, ठीक है, और ये बाइंड करता है एफसी रीजन ऑफ आईजीजी और आईजीएम और फिर जाके प्रोसेस को एक्टिवेट करता है। तो बेसिकली ये classical pathway एक्टिवेट होने के लिए एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स होना जरूरी होता है। कौन से एंटीबॉडी? आईजीएम और आईजीजी, आईजीजी फोर को छोड़कर, और C one complement number 1 protein involve होता है जिसका क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है, वो जाके बाइंड करता है एफसी रीजन ऑफ आईजीजी और आईजीएम पर। और ये प्रोसेस कैल्शियम डिपेंडेंट है, मतलब कैल्शियम चाहिए होता है प्रोसेस को एक्टिवेट करने में, ये भी लिख लो। Other activation includes virus mediated activation हो सकता है, bacteria माइकोप्लाज्मा एक्टिवेट करता है, ठीक है, phosphate PO four forty three DNA, lipid A, cardiolipin, sulphate, dextran, heparin, all this arrays of, uh, other. So ये अलग-अलग चीज है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट चीज था मैंने आपको बता दिया, ये चारों चीज, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स चाहिए, आईजीएम आईजीजी फिक्स करता है, सी वन इन्वॉल्व होता है और कैल्शियम रिक्वायर्ड pathway है। अब यहां पर pathway को हम देखेंगे, बहुत सारी चीज आ गया, यहां पर उतना चीज देखने की जरूरत नहीं है। देखो सिर्फ यहां तक एक चीज में ध्यान दो, देखो यहां पर है एंटीजन, ये एंटीजन, ये एंटीजन हो गया, एंटीबॉडी हो गया आईजीजी फॉर एग्जांपल। जब एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बन जाए तब जाके ये चीज, ये होता है C1 कॉम्प्लेक्स, जिसमें C1 Q R S तीनों ही मौजूद है। अब क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स जब यहां पर एंटीजन एंटीबॉडी के साथ इंटरेक्ट करेगा, इसके साथ साथ क्या होगा, ये C2 को डिग्रेड करेगा करके C2A C2B बना देगा। अब C2A C2B बनाने के साथ साथ ये C4 को भी डिग्रेड करके C4B C4A बना देगा। अब ये C2A और C4B एक साथ मिलके क्या बन जाएगा, C3 कन्वर्टेज बनेगा। याद रखना ये C2A C4B एक साथ मिलकर C3 कन्वर्टेज बनेगा, तो ये C3 को डिग्रेड करेगा, ब्रेक करके C3B और C3A तैयार करेगा। अब उसमें से C3B C5 कन्वर्टेज बनेगा, जो C5 को ब्रेक करके C5A C5B बनेगा। अब C5B आखिर में C6, C7, C8 और C9 के साथ मिलकर bacteria के सेल मेम्ब्रेन में होल क्रिएट करेगा। हो गया, बहुत सारे चीज एक साथ मैंने बता दिया, फिर से बताऊंगा, डोंट वरी। यहां पर आ जाते हैं क्योंकि ये एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन इंपॉर्टेंट है classical pathway में, याद रखना classical pathway, ये classical pathway हम देख रहे हैं, राइट। तो सिर्फ और सिर्फ इस साइड को देखो, इस दो साइड को भूल जाओ, बाद में डिस्कस करेंगे। तो classical pathway में C1 के साथ एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स हो गया, ये कॉम्प्लेक्स एक्टिवेट कर दिया किसको, C2 को, C4 को। कैसे एक्टिवेट किया, C2A हो गया, क्योंकि पता है C2A लार्ज यूनिट है, C4B लार्ज यूनिट है। हमको पता है कि नॉर्मली B यूनिट्स लार्ज होता है, A यूनिट स्मॉल होता है, मगर C2 में A यूनिट लार्ज है, तो लार्ज यूनिट्स ही एक साथ होंगे क्योंकि वो मेम्ब्रेन के साथ इंटरेक्ट करेगा, बैक्टीरियल मेम्ब्रेन के साथ। सो C2A C4B बन गया C3 कन्वर्टेज, जो C3 को कन्वर्ट करेगा C3B और C3A में। C3 एनाफाइलोटॉक्सिन बाहर चला जाएगा, उसका काम वो कर देगा। C3B C5 कन्वर्टेज बनेगा, मतलब C3B C5 को डिग्रेड करके C5A C5B बनेगा, अगेन C5B use होगा। सो देखो C5B जब यूज होता है, देखो C, सो अल्टीमेटली क्या होता है यहाँ पर C2A, C4B और C3B तीनों एक साथ, और तीनों एक साथ हो गया C5 कन्वर्टेज, जो C5 को C5A C5B में तब्दील करेगा। अब C5A क्या करेगा, ये देखो जो भी कंपोनेंट C5A हो गया, यहां पे C2B हो गया, C4A हो गया, ये सारे के सारे चीजें इंफ्लेमेटरी response कॉज करेगा, क्योंकि इंफ्लेमेशन कॉज करेगा, एनाफाइलेटॉक्सिक रिएक्शंस कॉज करेगा। और ये जो C3B इसके साथ जो आखिरकार प्रोसेस हुआ है, जैसे कि C5A C5B हो गया, वो क्या करेगा, लाइसिस और इंफ्लेमेशन करेगा। मतलब नॉर्मली यहां पर जैसे देखो आप, यहां पर अल्टीमेटली क्या होगा, C5B जब एक्टिवेट हो जाता है, C5B C6 C7 C8 के साथ मिलकर यहां पर एक मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स फॉर्म करते हैं, मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स और मैक। और मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स क्या है, एक चैनल, एक पोर, एक होल, और होल क्रॉस करने के साथ साथ क्या होगा, सेल से चीजें बाहर आने लगेंगे और बाहर से चीजें अंदर, मतलब टोटल जो ऑस्मोटिक बैलेंस है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा और सेल मर जाएगा, डिग्रेड हो जाएगा, मर जाएगा, ठीक है। और इसका जो फ्रेगमेंट है C3b, C4b, C1q, ये सारे चीजें ऑप्सोनाइजेशन कॉज करता है। मैंने बताया कि तीनों फंक्शन है एक कॉम्प्लीमेंट की वन तो ऑप्सोनाइजेशन, जो बी यूनिट से वही ऑप्सोनाइजेशन कॉज करता है, जो ए यूनिट से वो इंफ्लामेशन कॉज करता है, इंफ्लेमेटरी response जैसे कि swelling, redness, itching, you know, उसके साथ साथ पेन, और ये सारे जो पाँच सिम्टम्स है इंफ्लेमेशन की वो कॉज करता है। और मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स किस चीज से बनता है, यहां से C five B, C six, C seven, C eight, C nine, ये मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स बनाएगा, सेल को मार देगा। तो ये होता है systemic approach of classical pathway. और इस classical pathway देखो पहला स्टेप जब एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन ये ट्रिगर करता है इनिशिएशन, फिर सी थ्री कन्वर्टेज बनता है, सी फाइव कन्वर्टेज बनता है, प्रोसेस एम्पलीफाई होता है, और फाइनली इफेक्टर फंक्शन जो कि ऑप्सोनाइजेशन, लाइसिस, इंफ्लेमेशन, ये तीनों चीज होता है। ठीक है, अभी देख लेते हैं कि ये classical pathway का कंपोनेंट्स क्या क्या है। देखो और एक चीज मैं जाने से पहले दिखा दूं कि यहां पर जाके ना सारे के सारे pathway देख लो, classical pathway, lectin pathway, alternative pathway, सारे के सारे जगह जाके एक ही जगह यहां पर रुक जाता है, राइट। एक ही जगह पर, एक ही जगह मतलब सी थ्री कन्वर्टेज पे आ गया, अब सी थ्री से सी फाइव कन्वर्टेज पे आ गया। तो बेसिकली अल्टीमेटली उसको सी थ्री कन्वर्टेज बनाना है, सी थ्री को एक्टिवेट करना है सी थ्री बी में, तभी जाके सी थ्री बी जाके सी फाइव को एक्टिवेट करेगा और जाके बाकी का जो प्रोसेस है कंप्लीट होगा। सो लेक्टिन pathway में भी अल्टीमेटली वो होगा, अल्टरनेटिव में भी वही होगा, सभी में वही चीज होगा। और यहाँ पर components of the classical pathway, classical pathway का complements, कंपोनेंट्स क्या है, C one, C two, C three, C four लिखा हुआ है, उसका कंपोनेंट्स क्या अलग अलग सा लिखा हुआ है, क्या फंक्शन है, सारे के सारे चीजें हैं। ठीक है, देखो सी थ्री ए वाला जो भी कंपोनेंट है वो सिंपली इंफ्लेमेशन को ही मीडिएट करता है, सी टू ए का पता नहीं, बाकी का तो यही करता है। सो ये मैं, uh, सिंपली देखो सी फाइव में फिर भी एनाफाइलैक्सिस एंड इन्फ्लेमेशन सब ए वाला चीज सब हर वक्त यही करता है। ओके, और सी, सी नाइन जो होता है polymer around the form channel, तो सी नाइन बेसिकली ये जो चैनल क्रिएट हुआ था यहां पर, ये चैनल ये सी नाइन से क्रिएट होता है, ये सी नाइन का इंपॉर्टेंट फीचर है। तो ये चीज याद रखने वाली चीज है और मैं हर वक्त बोलता हूं याद रखने वाली चीज ज्यादा दिन नहीं है, एग्जाम से पहले ही देखना है, अभी समझ लो क्या है। ठीक है, अभी बात कर लेते हैं अल्टरनेटिव pathway के बारे में, complement system के अल्टरनेटिव pathway. मैंने बताया पहले कि अल्टरनेटिव pathway का प्रॉपर्टी सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है कि अल्टरनेटिव pathway सबसे पहले एक्टिवेट होता है, उसके बाद लेक्टिन बाइंडिंग pathway, उसके बाद classical pathway एक्टिवेट होता है। ओके, तो also known as the properdin pathway, properdin pathway भी बोलते हैं। यहां पर सी वन इन्वॉल्व नहीं होता है, यहां पर एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स वैसे इन्वॉल्व नहीं होता है, यहां पर एक दूसरा फैक्टर यूज होता है, उसके बारे में हम देखेंगे। ये पार्ट ऑफ innate immunity है, पता है मैंने बताया कि complement system भी innate immunity का पार्ट है और अल्टरनेटिव pathway innate immunity का pathway, इसीलिए complement pathway का अल्टरनेटिव pathway सबसे पहले एक्ट करता है क्योंकि वो innate immunity का हिस्सा है। और ये C one, C four, C two ये सारे चीजों को बाईपास कर देता है, मतलब कि सबसे इंपॉर्टेंट जो कंपोनेंट होता है classical pathway का, वो सारे कंपोनेंट्स को सी वन हो गया, सी टू हो गया, सी फोर हो गया, सबको बाईपास कर देता है। और इसे एंटीजन एंटीबॉडी बाइंडिंग की जरूरत ही नहीं होता है क्योंकि ये innate immunity का पार्ट है।
एंटीजन एंटीबॉडी कहां से आएगा? क्योंकि एंटीजन मतलब ये हर वक्त एक्टिव होना चाहिए, एंटीबॉडी तो नहीं होगा, जो भी एग्जिस्टिंग एंटीबॉडी उससे ही काम चलाना पड़ेगा। और does not wait for antibody to be formed, ठीक है, चाहिए ही नहीं एंटीबॉडी को, ओके। और usually activated by the products like endotoxin, जैसे कि बाहर से कोई bacteria आएगा, एलपीएस लिपोपॉलीसेकेराइड लेयर जो एंडोटॉक्सिन है, अगर वो एंडोटॉक्सिन आ गया शरीर के अंदर तब ये pathway जो एक्टिवेट हो जाएगा। कोई भी bacteria वायरल कंपोनेंट्स बाहर से अंदर आए, नॉन सेल्फ मटेरियल अंदर आए, तो innate immunity जैसे हर वक्त हमें प्रोटेक्ट करता है, ये भी ये alternative pathway of complement activation और सिस्टम भी हमें प्रोटेक्ट करेगा। अदर एक्टिवेटर क्या है? Complexes containing IgA, some virus infected cells like Epstein-Barr virus infected cell, many gram negative and gram positive organism, parasite like trypanosomes, leishmania, ये सब एक्टिवेट करता है, ठीक है। ये अलग-अलग चीजें जो इस कॉम्प्लीमेंट को एक्टिवेट करता है, इस सिस्टम को, अल्टरनेटिव pathway को एक्टिवेट करता है। तो देखो फिर से वही इमेज यहां पर है हमारा, ठीक है। ये बात तो हमने बात डिस्कस कर चुके हैं। अब हम देखेंगे अल्टरनेटिव pathway, मतलब ये वाला, ये pathway देख लेंगे हम, उसके साथ साथ डिटेल में यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। डेफिनेटली ये एंटीजन एंटीबॉडी रिलेटेड कॉम्प्लेक्स नहीं चाहिए, सी वन नहीं चाहिए, सी टू नहीं चाहिए, सी फोर नहीं चाहिए। तो कैसे अल्टरनेटिव pathway एक्टिवेट होता है, चलिए देखते हैं। तो बात तो ये होता है अगेन सी थ्री को हमें एक्टिवेट करना है, सी थ्री कन्वर्टेज एक्टिवेट होना है। तो सी थ्री को एक्टिवेट करने के लिए सी थ्री ब्रेक हो जाएगा सी थ्री और सी थ्री बी में, राइट। कैसे होता है? Components of microbial surface, microbe के सरफेस का जो कंपोनेंट है वो कोई भी कार्बोहाइड्रेट स्ट्रक्चर हो, बाहर से आया हुआ माइक्रोब्स का प्रोटीन स्ट्रक्चर हो, या फिर कोई भी फॉरेन ऑब्जेक्ट हो bacteria की या फिर वायरस की, वही जाके सी थ्री को एक्टिवेट करेगा। ऐसे ही सी थ्री एक्टिवेट होगा। सी थ्री एक ऐसा कॉम्प्लीमेंट है जो जाके बाहर के फॉरेन ऑब्जेक्ट से इंफ्लुएंस होकर एक्टिवेट हो सकता है। मगर classical pathway में हमने देखा सी थ्री को एक्टिवेट करने के लिए, सी थ्री को एक्टिवेट करने के सी वन और सी टू ए वो सब का इन्वॉल्वमेंट है, यहां पर नहीं है। तो सी थ्री जब एक्टिवेट हो गया, यहां पर सी थ्री बी हो गया जो एक्टिवेटेड फॉर्म, तब जाके सी थ्री बी को फर्दर एसोसिएट होना है एक और कंपोनेंट के साथ ताकि वो सी फाइव को एक्टिवेट कर पाए, और सी फाइव को एक्टिवेट किए बिना हम complement activation नहीं कर सकते। तो अभी क्या होगा, फैक्टर बी को एक्टिवेट करना होता है, जो फैक्टर बी सी थ्री बी के साथ मिलकर सी फाइव को एक्टिवेट करेगा। मगर फैक्टर बी भी इनएक्टिव रहता है, उसको कौन एक्टिवेट करता है, factor D. Factor D factor B को एक्टिवेट करेगा और उसके बाद फैक्टर बी बन जाएगा कैपिटल फैक्टर कैपिटल बी, और जब उसको तोड़ देंगे हम तो हो जाएगा कैपिटल बी स्मॉल बी, तो एक small large sub unit of factor B हो जाएगा कैपिटल बी स्मॉल बी। तो अभी क्या होगा, सी थ्री बी तो था ही, अभी फैक्टर डी ने फैक्टर बी को एक्टिवेट कर दिया, तो C three B plus B B ये बन गया हमारा सी थ्री कन्वर्टेज। अब ये सी थ्री कन्वर्टेज क्या करेगा, सी थ्री को एक्टिवेट करेगा। देखो कैसे, यहीं से हम देख रहे हैं सी थ्री को सी थ्री बी में कन्वर्ट करेगा। अब सी थ्री बी फिर से, तो मतलब सी थ्री सी थ्री को खुद को खुद को एक्टिवेट करे। पहले बार सी थ्री को एक्टिवेट किया था माइक्रोब्स के सरफेस का कंपोनेंट है यहां पर, उसके बाद दूसरी बार सी थ्री को एक्टिवेट कौन कर रहा है, सी थ्री कन्वर्टेज जो कि बन रहा है सी थ्री बी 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 से। तो अभी क्या हो जाएगा, C three B B B C three B, तो ये बन गया C five convertase. C three B B C three B बन गया C5 कन्वर्टेज। अब ये C5 को कन्वर्ट करेगा C5A और C5B में। अब ये C5B, C6, 7, 8 एक साथ मिलेगा और C9 को यूज करके मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेगा। वही membrane attack complex, pore, hole, वहीं से bacteria का डेथ। अगर समझ में नहीं आया तो इस जगह को रिपीटेडली देखो, स्टार्ट से एंड तक समझ आ जाएगा। दो बार C3 activate हो रहा है, पहले तो एक्टिवेट हुआ माइक्रोबियल कंपोनेंट सरफेस की कंपोनेंट से, दूसरी बार एक्टिवेट हुआ जब फैक्टर डी फैक्टर बी को एक्टिवेट करता है, फैक्टर बी के साथ सी थ्री बी मिलकर सी थ्री को एक्टिवेट करता है दो बार। तो यहां पर देख लो, यहां पर अल्टरनेटिव pathway दिया हुआ है, फिर भी C three B B B ये आ गया। अब C three B B B three B ये सब मिलकर फिर से क्या हो गया, एक ही बात। तो opsonization, inflammation, lysis, only inflammation. जो ए कंपोनेंट से वो इंफ्लेमेशन काज करेगा, जो बी कंपोनेंट से वो मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेगा, और ऑप्सोनाइजेशन भी बी कंपोनेंट से कॉज करेगा। That's it. ये हो गया अल्टरनेटिव pathway का मैकेनिज्म। और ये है कंपोनेंट्स ऑफ अल्टरनेटिव pathway, उसका फंक्शन, क्या क्या कंपोनेंट्स यहां पर है, उसका फंक्शन अल्टरनेटिव pathway में कहां से आता है, इसके डिटेल्स याद रखना, याद रख सकते हो। अब लास्ट है third one, lectin pathway of complement system. इसको हम एमबीएल pathway भी बोलते हैं। Okay, activate activated by binding of mannose binding lectin. क्योंकि क्यों हम बोलते हैं MBL? M for mannose, B for binding, L for lectin. तो mannose binding lectin protein to surface of microbes. तो जब भी ये मैनोज बाइंडिंग लेक्टिन माइक्रोब के सरफेस में अटैच होता है तब जाके ये प्रोसेस एक्टिवेट होता है। ओके, तो मैनोज की देखो, हर एक माइक्रोब के सरफेस में मैनोज तो नहीं होता है, तो मैनोज और मैन्नान क्या होता है, पॉलीमर ऑफ शुगर मैनोज। एक शुगर को बोलते हैं मैनोज और एक से अधिक होता है तो मैन्नान बोलते हैं। ठीक है, तो ये ये प्रोसेस कैल्शियम डिपेंडेंट मैनर में एक्टिवेट होता है। Binding causes activation of MASP, MBP associated serine protease. MASP का मतलब है एमबीपी एसोसिएटेड, मतलब mannose binding lectin associated serine protease enzyme. तो जब भी ये मैनोज ऊपर पा जा, पा, देखो यहां पर इस पिक्चर में डिटेल है, जब भी बैक्टीरियल सरफेस के ऊपर मैनोज पाए जाते हैं और मन्नान पाए जाते हैं तब जाके यहां पर एमएएसपी जो होता है MBP associated serine protease interact करता है। अब देखो क्या होगा, ये जो MASP protein, MASP2 protein के पर्टिकुलर नाम है, वो जब एक्टिव हो जाएगा तब वो क्या करेगा, C4 complement number protein number 4 को क्लीव कर देगा C4A और C4B में। पहला step, mannose binding protein mannose के साथ बाइंड कर रहा है, MASP2 protein वो एक्टिव हो गया, वो क्या करेगा C4, सो pathway स्टार्ट हो रहा है C4 से, C4 को ब्रेक कर देगा C4A C4B में, राइट, सॉरी C4B में। अब C4A तो एनाफाइलैक्सिक रिएक्शन और इंफ्लेमेटरी रिएक्शन कॉज करेगा, C4B membrane के साथ बाइंड हो जाए, बाउंड हो जाएगा। देखो मेम्ब्रेन से अटैच हो गया C4B, C4A निकल गया क्योंकि वो स्मॉल सब यूनिट। Activated MASP also cleaves, ये MASP2 जो है ये C2 को भी क्लीव करता है एक ही टाइम पे, तो MASP2 ये दोनों को ही क्लीव करता है, इसको भी सी टू ए हो जाएगा, सी टू बी हो जाएगा, है ना, C two A C two B. और हमें पता है कि सी टू बी छोटा है तो वो निकल जाएगा इन्फ्लेमेशन क्रॉस करने में, और C two A C four B के साथ बाइंड कर जाएगा। तो मेम्ब्रेन में अभी C four B C two A bind कर गया और ये बन गया सी थ्री कन्वर्टेज। अब ये सी थ्री कन्वर्टेज क्या करेगा, सी थ्री को ब्रेक करेगा, C three A C three B. अब सी थ्री बी को मेम्ब्रेन के साथ अटैच कर देगा। अब सी थ्री बी जब अटैच हो जाएगा, सी थ्री बी क्या करेगा, फिर से सी फाइव कन्वर्टेज बनेगा। अब सी फाइव कन्वर्टेज बनने के बाद सी फाइव को ब्रेक करके C five A C five B, अब C five B C six C seven C eight C nine मिलकर अगेन मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स बनाएगा, सेल डेथ। और ये जो ए कंपोनेंट रिलीज हो चुका है, ये सारे के सारे सी थ्री ए हो गया, सी टू ए हो गया, ये क्या करेगा, C three A C two B, ये जब जो चीजें बाहर आ, आ गया, ये बन जाएगा इंफ्लेमेटरी response कॉजिंग केमिकल्स। तो ये होता है लेक्टिन pathway, ये होता है लेक्टिन pathway. अब ये तीनों pathway को कंपेयर कर लेते हैं हम। सारे के सारे जो pathway, तीनों pathway lead to the production of C three B, जो central molecule of complement cascade है C three B. C three B form नहीं किए बगैर कोई pathway हो ही नहीं सकता। Okay, presence of C three B on surface of a micron marks it as a foreign and target for destruction. C three B with two important functions क्या होता है, combines with other complement component to generate C five convertase and ये ऑप्सोनाइजेशन भी कॉज करता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण जो complement protein फ्रेगमेंट है वो सी थ्री बी है। तो किसी, देखो ये एक bacteria, इसके सरफेस में सी थ्री बी मिले, इसका मतलब है बस इसका हो चुका है, इसको टैग कर दे चुके हैं हमने और इसको मारना ही है, ठीक है, इसे ही पता है। तो तीनों pathway अल्टरनेटिव सबसे पहले एक्टिवेट होता है, पैथोजन सरफेस जो है वो क्रिएट्स लोकल एनवायरनमेंट, वहीं से स्टार्ट होता है, first to act, innate immunity का हिस्सा है ये। उसके बाद आता है lectin pathway, mannose binding lectin binds to the pathogen surface, second to act, second sequence में अटैक करता है ये। और classical pathway C reactive protein और antibody binds to specific antigen और पैथोजन, तो सी रिएक्टिव प्रोटीन भी बाइंड कर सकता है और उसके अलावा भी स्पेसिफिक एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्ट करने के बाद भी ये प्रोसेस होता है। सबसे लास्ट ये काम करता है थर्ड सीक्वेंस, और ये एडाप्टिव, एडाप्टिव immune system का हिस्सा है। यहां पर antibody antigen interaction, antibody antibody antigen interaction important भूमिका प्ले करता है। और उसके साथ साथ ये क्यू वन जो होता है, मतलब, अ, सी वन कॉम्प्लेक्स यहां पर काम होता है, Q R S C one complex, और सारे के सारे कॉम्प्लीमेंट को एक्टिवेट करता है। complement activation का मतलब है सी थ्री को सी ए, सी थ्री और सी थ्री बी में डिवाइड करना। सी थ्री बी जब हो जाएगा तब वो सी फाइव कन्वर्टेज बन जाएगा, सी फाइव को एक्टिवेट करेगा। फाइनली तीनों प्रोसेस यहां पर होगा, इंफ्लेमेटरी response cause होगा जो कि ए सब यूनिट से बनेगा, कॉम्प्लीमेंट की ए और छोटा वाला सब यूनिट से, ऑप्सोनाइजेशन बनेगा बड़ा वाला और बी सब यूनिट से, और मैक मेम्ब्रेन अटैक कॉम्प्लेक्स जिससे सेल को मार दिया जाएगा वो भी बनेगा लार्ज कॉम्प्लीमेंट का फ्रैगमेंट और बी फ्रैगमेंट से। तो यही होता है तीनों pathway का कंपैरिजन। और यहां पर और एक कंपैरिजन दिखाया गया है तीनों के तीनों pathway का। classical pathway देखो Q R S complex convertase C four C two बनेगा, सी थ्री कन्वर्टेज, सी थ्री फिर बनने के बाद मैक फॉर्म करता है। मेनोज बाइंडिंग लेक्टिन में अगेन bacteria के सरफेस चाहिए होता है और क्लासिकल अल्टरनेटिव pathway में भी bacteria का सरफेस चाहिए होता है। अल्टरनेटिव pathway स्टार्ट होता है सी थ्री बी से डायरेक्टली, फैक्टर बी और डी इन्वॉल्व होता है, फाइनली मैक बन के डिस्ट्रॉय करता है। और एमबीएल pathway भी, भी सरफेस पे मैनोज रेसिड्यू होना चाहिए, तब जाके सेरिन प्रोटीएस एक्टिवेट करता है सी, सी टू, सी फोर को, और फिर से बाकी के pathway जो है classical pathway के जैसा सिमिलर है। तो classical pathway और mannose binding pathway more similar है, सिर्फ डिफरेंस यही है classical pathway में एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है और C one complement one protein involve होता है, वायर एमबीएल का जो pathway और मेनोज बाइंडिंग लेक्टिन pathway और लेक्टिन pathway जो है वहां पर एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स नहीं चाहिए होता है, बैक्टीरियल सरफेस में मैनोज होना जरूरी होता है। और अल्टरनेटिव pathway टोटली अलग होता है, जहां पर सरफेस का कोई भी जो फॉरेन कंपोनेंट्स है वो सी थ्री को एक्टिवेट करता है और बाकी के प्रोसेस इन्वॉल्व सेमन है। और यहां पर फैक्टर बी और डी इन्वॉल्व होता है जो कि यूनिक बाकी में नहीं होता है। और अल्टरनेटिव pathway सबसे पहले एक्ट करता है, innate immunity का हिस्सा, एमबीएल सेकंड एक्ट करता है, क्लासिकल लास्ट एक्ट करता है। तो ये हो गया total review of complement pathway, complement activation, complement protein. और मुझे लगता है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको complement system के बारे में डिटेल्स जानकारी मिल चुका है। अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, बुरा लगा तो डिसलाइक करें और वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल पे ताकि ऐसे वीडियो फ्यूचर में मिलता रहे। Thank you, bye.